अजमेर में आज क्या कुछ हुआ आप देखिए हमारे साथ। राजस्थान लोक सेवा आयोग में शुक्रवार को कर्मचारियों ने सचिव रामनिवास मेहता के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। कर्मचारियों ने आयोग सचिव पर निरंकुश व्यवहार करने का आरोप भी लगाया। कर्मचारी संघ अध्यक्ष तथा अन्य कर्मचारी शुक्रवार सुबह अपनी मांगों को लेकर आयोग सचिव रामनिवास मेहता को ज्ञापन देने पहुँचे। कर्मचारियों का कहना है कि आयोग सचिव ने उनकी बात सुने बिना ही उन्हें बाहर जाने के लिए कह दिया। यही नहीं, आयोग सचिव कर्मचारियों के साथ खुद के ही खिलाफ नारेबाजी करते हुए बाहर आ गए और जयपुर के लिए रवाना हो गए। सचिव के जाने के बाद सभी कर्मचारी आयोग परिसर में सचिव के खिलाफ धरने पर बैठ गए। कर्मचारियों का आरोप है कि उन्हें छुट्टी के दिन काम पर बुलाया जाता है, लेकिन उसके बदले अवकाश नहीं दिया जाता है। साप्ताहिक अवकाश के अलावा अन्य सभी तरह के अवकाश पर अनावश्यक रूप से रोक लगा दी गई है। कोई कर्मचारी आकस्मिक अवकाश के लिए अर्जी देता है तो उससे कहा जाता है कि वह अवकाश पर जाने से कम से कम दो दिन पहले उन्हें सूचित करें, जबकि कई बार आकस्मिक परिस्थितियों में दो दिन पहले सूचित करना संभव नहीं हो पाता है। सेवा नियमों में संशोधन के कोई सकारात्मक प्रयास नहीं किए जा रहे हैं। आयोग में बड़ी संख्या में पद रिक्त हैं। इस संबंध में पूर्व में कई बार रिक्त पदों को भरने के लिए कर्मचारी संघ की ओर से ज्ञापन दिया जा चुका है, लेकिन ज्ञापन पर अब तक कोई सकारात्मक कार्यवाही नहीं की गई। कर्मचारियों का आरोप है कि उन्हें प्रोत्साहित करने की बजाय हतोत्साहित किया जाता है। कर्मचारियों अधिकारियों को वीआरएस की तथा 16 व 17 सीसी की चार्जशीट देने की कार्रवाई करने की धमकी दी जाती है, जो अनुचित है। कर्मचारियों को कहना है कि वह इस संबंध में आरपीएससी अध्यक्ष कैलाश चंद मीना से मुलाकात करेंगे और अपनी समस्याओं से अवगत कराएँगे। इसके बावजूद भी यदि उनकी समस्याओं का समाधान नहीं हुआ तो वह सोमवार से कार्य बहिष्कार की घोषणा कर सकते हैं। अजमेर संभाग के सबसे बड़े राजकीय जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय के विभिन्न हिस्सों का शुक्रवार को चिकित्सालय अधीक्षक डॉक्टर अरविंद खरे ने आकस्मिक दौरा कर निरीक्षण किया एवं वहां पाई गई कमियों को तत्काल दूर करवाने के लिए विभाग अध्यक्षों को निर्देश जारी किए। चिकित्सालय सूत्रों के अनुसार आकस्मिक दौरा आपातकालीन इकाई से शुरू किया गया। वहां से डॉक्टर खरे ने चिकित्सालय परिसर होते हुए रेड क्रॉस भवन के सामने जवाहर फाउंडेशन द्वारा बनाई जा रही स्वाभिमान भोज रसोई का अवलोकन किया। उसके बाद वह नेत्र विभाग होते हुए ओपीडी में पहुंचे, जहां उन्होंने मरीजों की भीड़ को देखते हुए वहां नियुक्त सुरक्षा प्रहरियों को व्यवस्था बनाए रखने के लिए कहा। उसके पश्चात डॉक्टर खरे ने चिकित्सालय के नाक कान गला रोग का निरीक्षण किया एवं वहां मौजूद चिकित्सकों से स्थिति की जानकारी ली। आकस्मिक दौरे के समय डॉक्टर खरे के साथ अतिरिक्त अधीक्षक डॉक्टर जीसी मीना एवं उप अधीक्षक डॉक्टर अमित यादव तथा अन्य चिकित्सक मौजूद थे।
अजमेर चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की ओर से शुक्रवार को कलेक्टरेट परिसर में anti larva activity police line राजकीय सिटी डिस्पेंसरी द्वारा कराई गई। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर ज्योत्सना रंगा ने बताया कि मच्छर जनित बीमारियों पर नियंत्रण हेतु कलेक्टर परिसर में एंटी लार्वा एक्टिविटी कराई गई। इसमें कलेक्टर परिसर में कूलर, पानी की टंकियाँ आदि जिनमें पानी भरा रहता है, उन्हें खाली कराया गया एवं ऑफिस की टंकियाँ व अन्य पानी के बर्तनों में टेमीफोस केमिकल डालकर एंटी लार्वा एक्टिविटी कराई गई। उन्होंने बताया कि डेंगू का मच्छर साफ पानी में अंडे देता है जो आगे चलकर लावा बनते हैं और यही लावा मच्छर में तब्दील होते हैं। इन्हें लावा स्तर पर खत्म करने हेतु पानी के अंदर जला हुआ तेल या कोई भी तेल या टेमीफोस केमिकल डालकर एंटी लार्वा एक्टिविटी की जाती है ताकि जो लावा पानी के अंदर है वह खत्म हो सके। इस प्रकार की एंटी लार्वा एक्टिविटी आने वाले समय में सभी कार्यालय में कराई जाएगी। दिवाली के नजदीक आते ही खरीदारी का उत्साह और अपनों को कुछ खास देने का तोहफा देने का मन बन जाता है। घर को किस तरह से सजाया जाए, खूबसूरत बनाया जाए, इसी को ध्यान में रखते हुए शिमने दिवाली एंड डेको की थीम पर दो दिवसीय एग्जीबिशन केसरी बाग बैंक्वेट्स वैशाली नगर में आयोजित की गई। एग्जीबिशन के आखिरी दिन खरीदारों का तांता लगा रहा, जिसका मुख्य आकर्षण gold silver jewellery, coins, natural organic banderolles, destination wedding jewellery, rangolis, hangings, Korea and Chinese hair accessories, Thailand और इम्पोर्टेड बैग्स एंड क्रॉकरी रही। शहर में आए दिन सीवर का गंदा पानी सड़कों पर बहता हुआ नजर आता है। सीवर लाइनों की सफाई नहीं होने के कारण गंदा पानी सीवर के ढक्कन से ओवरफ्लो होकर बाहर निकलने लगा जाता है। गंदा पानी सड़क पर बहने से राहगीरों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। इससे जाम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। खासा कोठी पर सीवरेज लाइन टूटने से गंदा पानी सड़क पर बहता रहा। करवा चौथ का व्रत आने वाला है। इसे लेकर महिलाओं में उत्साह देखने को मिल रहा है। यह महिलाओं के लिए विशेष होता है। इस दिन महिलाएं अपने पति के लिए करवा चौथ का व्रत रखती है। करवा चौथ को लेकर बाजारों में रौनक देखने को मिल रही है। महिलाएं खरीदारी करने के लिए बाजारों में पहुंच रही है। खरीदारी को देखते हुए बाजारों में भीड़ नजर आने लगी है। गोमाता को राष्ट्र और राज्य माता का दर्जा दिलाने के लिए विद्याधर नगर स्टेडियम में बड़ी संख्या में गौ भक्तों का मेला लगा। कार्यक्रम में ज्योतिर्मठ के जगत गुरु शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद ने कहा कि शास्त्रों, वेद पुराणों और यहाँ तक कि देश के संविधान में भी गोमाता को स्थान दिया है। संविधान में कहा है कि गायों का संरक्षण करना चाहिए, उनको काटकर बेचा नहीं जाना चाहिए, लेकिन काटने वालों को लाइसेंस दिए जा रहे हैं। तभी सुनने को मिल रहा है कि गाय का मांस बेचकर भारत इतने पायदान ऊपर आया।
शंकराचार्य ने कहा, सरकारें गाय को माता नहीं मानती, इसलिए देश में गाय काटी जा रही है। हमें सरकारों से कुछ नहीं चाहिए, बस जिसे माता कहकर पुकारा है, उसे माता स्वीकार कर लीजिए। महाराष्ट्र की तर्ज पर राजस्थान में भी गाय को राज्य माता घोषित किया जाए।
इस रात की सुबह नहीं होती जब तक हाथ में उसकी गर्माहट नहीं होती। चाय का प्याला अखबार साथ पुराना है, मिट्टी से जोड़ता है। खबरों की खुशबू से सारा घर महकता है, हर रंग में ढला कहानियों से किस्सों तक ले जाता है बेरोक टोक देश के हर हिस्से तक। ये हकीकत का आईना है, ख्वाबों को सच करके दिखाता है। Dainik Navajyoti आपके लिए, आपके साथ।
ये थे आज के मुख्य समाचार। विस्तार से जानने के लिए पढ़ते रहिए Dainik Navajyoti. Dainik Navajyoti के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकॉन दबाएं।